Hey guys, welcome back to the channel. और कैसे आप सब लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज है ट्यूसडे और आज भी कंटिन्यू बारिश चल ही रही है। काय दे बग, आज भी कंटिन्यू बारिश चल रही है, मतलब कल रात से बारिश चल रही है। और मोबाइल का बिल्कुल नेटवर्क नहीं आ रहा है, वाईफाई का नेटवर्क नहीं है, लाइट बार बार जा रही है। ये बहुत सारी परेशानियों का सामना कर रहे हैं हम लोग। और अभी देखते हैं आगे का आज का दिन कैसे जाता है। और हमारे यहाँ पे ना थोड़ा सा पानी जमा हो गया है, मतलब अंदर के साइड में थोड़ा सा खेती टाइप में है कुछ चलिए। और यहाँ पे सामने भी बस रोड पे नहीं इतना ज़्यादा। अभी बज चुके हैं 7:30, हाँ कंप्लीट 7:30। और देखते हैं आज का दिन कैसे जाता है। आज तो मैंने सोचा वैसे कुछ कुछ बना के खाऊंगा। मैं कल रात को साबूदाना वड़ा ढूंढ रही थी, लेकिन साबूदाना ढूंढ रही थी साबूदाना वड़ा बनाने के लिए, लेकिन मिला नहीं। और रात को इतना लेट, इतनी नींद आई थी कैसा लगा छोड़ो यार, सोना है अभी, इसलिए तो देखती हूँ अभी मिला तो भिगा के रखूँगी ताकि शाम को बनाऊँ। तो देखते हैं आज का दिन कैसे जाता है। तो चलिए मैं आपको मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद। और मौसम है मस्ताना, बॉयफ्रेंड नस्ताना, ऐसा लग रहा है सच में। pari का फेवरेट सॉन्ग है, मौसम है मस्ताना बॉयफ्रेंड नस्ताना। <laughs> बॉयफ्रेंड नहीं लेकिन पति है घर पे। मौसम है मस्ताना बॉयफ्रेंड नस्ताना। सो चलिए मैं अभी चाय वगैरह रखती हूँ, फिर उसके बाद आपसे मिलती हूँ। क्या है तुला? pari को इतना मज़ा आता है ना कि बालकनी में आने के लिए, लेकिन हम ये वाले बालकनी में नहीं आए थे उसको किचन के और बेडरूम के, क्योंकि यहाँ पे वो जाली नहीं लगाई हमने जो हॉल में लगाई है। और अभी पानी की वजह से सब गीला गीला है, तो फालतू में ना बच्चों ना को भी रहा, फालतू में उसके पैर वैर ठंडे हो जाएंगे तो फिर सर्दी वर्दी ना लग जाए, इसलिए हम हो सके उतना उसको अंदर ही रखते। अभी फ़िलहाल 2 दिन से तो यही कर रहे हैं, देखते हैं आगे का पता नहीं। चलिए मैं आपको बाद में।
Hey guys, तो अभी चाय नाश्ता वगैरह हो गया है और अभी राज को मैंने बिठा दिया pari को सारे खिलाने के लिए और अभी मैं खाना बना के देने वाली हूँ। तो खाना क्यों डायरेक्ट बना रही हूँ, क्योंकि राज का जाएंगे कि नहीं ऐसा फिक्स नहीं है। आज वो बोल रहे हैं अभी बारिश तो नहीं हो रही तो शायद जाएंगे, अगर बहुत ज़ोरदार बारिश हुई तो नहीं जाएंगे ऐसा हाँ नहीं में। तो अगर मैंने खाना नहीं बनाया और टाइम पे फिर उनको कह रहे मुझे जाना है तो उनको भूखा जाना पड़ेगा या फिर नाश्ता वाश्ता करके जाना पड़ेगा। उससे अच्छा मैंने सोचा कि खाना बना के रखूँ, खाया तो भी ठीक है, नहीं गए तो भी दोपहर को खाने में काम आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। अभी मुझे थोड़े बहुत घर के काम भी करने हैं, लेकिन अभी आराम आराम से करती हूँ। तो आज मैं बनाने वाली हूँ पालक की सब्ज़ी, रोटी और राइस। तो पालक ना हमारे मराठी स्टाइल में बनाते हैं, घोटून पालक की सब भाजी ऐसा बोलते हैं, मतलब कि उसको ना ऐसे क्या बोलते हैं यार, घोट के <laughs> मेरे को पता नहीं, मतलब इसको मिक्सर में पीसने के बाद, पकाने के बाद पहले आलू को पालक को बॉईल कर लेने के, उसके बाद उसको मिक्सर में से पीस लेने के, जैसे कि हम ये बनाते हैं ना पालक पनीर उस तरह से, लेकिन सिर्फ ये पालक है और उसमें थोड़ा सा बेसन डालने का होता है, ऐसा कुछ तरीके से। तो वैसे मैंने पहले कभी, मैंने खुद ने नहीं बनाया है, खाया बहुत है और मुझे पसंद बहुत है, लेकिन मैंने खुद ने कभी बनाया नहीं है शायद। तो आज सोचा कि चलो वही बना दिया जाए। चलिए मैं अभी घर के काम भी कर लेती हूँ एक तरफ और थोड़ा सा खाने का भी प्रिपरेशन करती हूँ, क्या होता है देखते हैं। तो चलिए मैं आपसे मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद, थोड़े बहुत काम करती हूँ उसके बाद। और pari को आप लोगों ने देखा होगा मैंने बनियान पहनाया है, तो आप लोग बोलेंगे कि अरे ठंडी का मौसम है, इतने हल्के कपड़े क्यों पहनाए। एक्चुअली उसको सोते टाइम फुल कपड़े पहना के सुलाया था, लेकिन रात में उसने गीला कर दिया ना, तो फिर कपड़े चेंज किए उसके, बस इसीलिए। तो चलिए मैं आपको मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद। कौवा कबूतर ना ऐसे कोने में आके बैठ जाते बेचारे, इतने हाल है ना पंछियों के और एनिमल्स के। और आपके आसपास अगर कोई भी कुत्ते बिल्ली हो ना जो कि आपकी सोसाइटी के अंदर, आपके घर के यहाँ पे कहीं कोने में बैठे हो, तो आप उनको वहाँ से हटाइए मत, वो आपको कुछ नहीं करेंगे, वो खुद बेचारे परेशान है, वो आपको क्या करेंगे। बस हो सके तो उनको खाने के लिए भी दीजिए कुछ बिस्किट या कुछ भी दूध वगैरह, ताकि उनका भी पेट भरा रहे। तो चलिए मैं आपको मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद।
सो गाइस, यहाँ पे पहले मैं आ गई हूँ किचन में। मैंने सोचा कि पालक को उबालने का वगैरह काम कर दूँ, तो यहाँ पे मैं पहले राइस चढ़ा दे रही हूँ, इसलिए राइस धो लिया और चढ़ा दूँगी जिससे कि राइस बन जाएगा, क्योंकि राइस कुकर में बनने के लिए थोड़ा टाइम लगता है। यहाँ पे मैंने पालक पहले साफ़ करके रखा था, लेकिन फिर भी अभी एक बार फिर से धो रही हूँ, एक से दो बार। अभी उसमें मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ पानी, जिससे कि पालक अच्छे से उबल जाए। पालक उबलने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता है वैसे। एक तरफ मैं आटे की भी प्रिपरेशन कर रही हूँ कि आटा भी लगा के रखूँ, इसीलिए इस टाइम में मुझे लगा पानी थोड़ा कम है इसलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा और डाल दिया। अब उसी में से आटा भी लगा के रख रही हूँ। तो काम फटाफट कर लिए ना, फिर पूरा दिन ऐसे आराम से जाता है, ऐसा है। लेकिन आज तो हमारी गड़बड़ी हो गई थी, वैसे पानी नहीं आया था इसलिए पूरा दिन काम का तो ऐसे ही गया मेरा। तो यहाँ पे आटा भी लगा के हो चुका है और पालक भी उबल के हो जाएगा। पालक उबलने के बाद उसको ठंडा होने के बाद फिर मिक्सर में से निकालना है, क्योंकि वो गरम गरम है इसीलिए। तो मैंने सोचा कि पहले कर दूँ, फिर उसके बाद pari के साथ थोड़ा बैठ लूँगी, तो बस इसीलिए। और पानी नहीं है इसलिए बाथरूम में जाके हाथ धोना पड़ा <laughs> नहीं तो यहाँ पे बेसिन में वगैरह कहीं पे भी पानी नहीं आ रहा है, बाल्टी भर के रखी है, तो इसलिए बाथरूम में जाके। फिर यहाँ पे मैं लहसुन लेकर आई, लहसुन अंदर से लाया क्योंकि अभी 2 दिन से बारिश हो रही है ना, तो मैंने जो मेरा कांदे बटाटे और लहसुन का स्टैंड है ना वो बेडरूम में रख दिया है, क्योंकि अगर सामने रहता है तो फिर pari मैडम है कि वो उसको बार बार हाथ लगाते हैं, तो इसीलिए मैंने अंदर रख दिया है वो। तो वहाँ से अभी लहसुन छिल के रख रही हूँ। तो मैं इसमें जब मैं पीसूँगी ना उस टाइम पे इसमें पालक में मिर्ची और लहसुन ये दोनों भी डालने वाली हूँ, तो बस इसीलिए तो ज़्यादा नहीं, 2-4 कलियाँ ली। तो चलिए मैं आपको मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद। पालक उबल के हो चुका है, ठंडा होने के बाद पीसते इसको।
आज तो मेरा प्रिपरेशन हो गया है खाना बनाने का सब, बस अभी <laughs> आगे प्रोसेस करना बाकी है, मतलब रोटी बेलना और सेकना बाकी है, सब्जी को तड़का देना बाकी है और मिक्सर में से पीसना है। लेकिन अभी पालक गर्म है इसलिए रुकी हूँ और राइस चढ़ा दिया मैंने, तो राइस बन रहा है जहाँ जिस प्लग पे मैं मिक्सर लगाती हूँ उसी प्लग। तो सोचा कि थोड़ा तब तक पालक भी ठंडा हो जाएगा, राइस भी बन जाएगा, फिर करूँगी, इतनी कोई जल्दी नहीं है। और आपने देखा होगा बर्तन वगैरह मेरे रात के पड़े हैं, वो इसीलिए क्योंकि कल रात को लाइट नहीं थी, खाना खाने के बाद लाइट गई थी, तो मैं बिना लाइट के बर्तन नहीं धो पा रही थी, इसीलिए एक आध बार बाई चांस कभी रह गया तो चलता है। तो ये वो मेरा एक आध बार का टाइम था कल रात का। और पानी नहीं है अभी, नहीं तो मैं अभी धो लेती, लेकिन पानी का टाकी का पानी सब खत्म हो गया है, अभी पानी आएगा उसके बाद होगा, तो इसलिए अभी वेट करना ही पड़ेगा पानी का, तब तक कुछ नहीं हो सकता है। तो इसलिए कल रात के बर्तन पड़े। कल रात को मैंने खाने में बनाई थी दाल ढोकली, क्योंकि वो सिंगल पीस बन जाती है अच्छे से, इसलिए। लास्ट ब्लॉग में देखा होगा मैंने कल शाम को पराठा बना के खाया था चाय के साथ। फिर उसके बाद वही आटा मैंने रखा था, रात को दाल लगा दी और फिर दाल ढोकली बना दी मतलब अच्छे से। और फिर बर्तन थे वो धोने के से पहले लाइट भी चली गई, तो इसलिए बाद में जब लाइट आई तब तक मुझे कंटाला आ गया था। और लाइट बहुत बार जा रही है, मतलब सुबह से अभी तक 2 या 3 बार जाके आ चुकी है, तो बार बार लाइट जा रही है, इसलिए हम बस मोबाइल चार्जिंग करके रख रहे हैं। तो चलिए pari को थोड़ा सा टाइम पास करने के लिए मोबाइल लगा के दिया है राज ने, और सामने रखा है टेबल पे, थोड़ा दूर बिठा है उसको। मोबाइल इसलिए दिया क्योंकि कल से वो इतनी ज़्यादा परेशान हो रही है ना, इस क्लाइमेट में बच्चे क्या करें समझ में नहीं आता है। अभी ना वो बालकनी में जा पा रहे, घर के अंदर ही अंदर उसमें बार बार लाइट जा रही है, टीवी देखने के लिए नहीं मिल रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा इरिटेट हो रहे हैं बच्चे इस क्लाइमेट में अभी तो।
और pari का भी वही हो रहा है कि एकदम वो इरिटेट हो रही है, इसलिए थोड़ा सा भी चालू करके दिया जिससे कि वो थोड़ा टाइम पास करे, उसका भी थोड़ा सा मन कहीं पे लगे ना। हम तो एक दूसरे से बात करके टाइम पास कर लेते हैं, हम किसी से फ़ोन पे बात कर ले, हम किसी के साथ कुछ खेल ले तो टाइम पास हो जाता है, बच्चे क्या करेंगे। तो ये है, तो इसलिए बच्चों के साथ खेलो जितना हो सके, उनके साथ बातें करो, उनके साथ टाइम स्पेंड करो, या फिर उनका भी कुछ टाइम स्पेंड हो, ऐसा कुछ करो जिससे कि उनका भी मन कहीं ना कहीं लगा रहे, इसीलिए। तो चलिए अभी मैं थोड़ा सा pari के साथ जाके बैठती हूँ और झाड़ू वगैरह तो मैं बाद में मारती हूँ जब काम हो जाते हैं उसके बाद आराम से। तो देखते हैं। तो चलिए मैं आपको मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद। अभी पानी आने के लिए टाइम है, पानी आएगा फिर उसके बाद बाकी के काम होंगे। कपड़े भिगो के रखे मैंने और पानी आते ही मैं कर रही थी। पानी हमारा आधा घंटा या फिर पौना घंटा रहता है, उतने में सबसे पहले मैं कपड़े धो लेती हूँ, क्योंकि अगर एक्स्ट्रा का पानी आया तो वो बाथरूम में जाता है, इसलिए कपड़े धोने के बाद फिर मैं बर्तन धोती हूँ, ऐसा करती हूँ, तो वो कर लूँगी। तो चलिए मैं आपको मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद।
सो गाइस यहाँ पे मैं आ चुकी हूँ किचन में फिर से। तो पालक थोड़ा सा गर्म ही था, लेकिन इस टाइम पे मैंने पीसने के लिए ले लिया। मुझे बाद में याद आया कि लाइट अगर गई तो पीसना रह जाएगा, तो फिर सोचा कि दूसरी जगह पे लगा दूँ, मतलब मेरा राइस बन रहा है ना, मैंने सोचा कि जहाँ पे मेरा प्यूरीफायर की वायर है वो निकाल के कर दूँ, लेकिन काम कर दूँ, नहीं तो लाइट अगर गई तो खाना पीना सब लटक जाएगा, <laughs> इसीलिए। तो यहाँ पे अब मैं इसमें डाल रही हूँ मिर्ची और अदरक के 4-5 टुकड़े और मिर्ची 3-4, और इसको मैं अच्छे से पीस लूँगी। तो मिक्सर जैसे मैंने कहा कि जहाँ पे मेरा प्यूरीफायर है ना वहाँ पे मैं लगा रही हूँ। और pari मिक्सर से बहुत ज़्यादा डरती, इसलिए मैं उसको बोल रही थी जा वहाँ पे जा, और मिक्सर देख के वो उल्टा बार बार आ रही थी वहाँ पे पास में, तो पता नहीं कि उसको बहुत डर लगता है मिक्सर से, तो ज़ोर ज़ोर से रोती है, चिल्लाती है। अभी वही कर रही थी, इसलिए मैं उसको बोल रही थी कि आ जा यहाँ पे मेरे पास में आके खड़ी हो जा, नहीं तो फिर दूर जा, लेकिन मान नहीं रही थी। तो ये देखिए यहाँ पे रोने का स्टार्ट हो चुकी वो। तो उसको सामने खड़ा होना होता है, लेकिन फिर वो डरती भी है। तो मिक्सर का काम हो गया है। और मुझे ये आदत है कि मैं जो भी चीज़ निकालती हूँ तुरंत रख देती हूँ, ताकि हमारे काम जो है ना वो बढ़ते नहीं है। तो इसीलिए ऐसे ही करना चाहिए, अगर आपने एक चीज़ निकाली ना तुरंत उसका काम हो गया, रख दो जगह पे, ताकि बाद में मतलब सब काम होने के बाद हमें साफ़ सफाई में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख दी है, उसमें डाल दिया ऑयल। तो बहुत ही सिंपल है, इसको बनाने के लिए ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है, मतलब ये डालो वो डालो ऐसा वैसा कुछ नहीं होता है, एकदम सिंपल है। अभी जो पालक मैंने पीस लिया है मिक्सर में से, उसमें अदरक और मिर्ची भी डाल दी थी, तो वो डायरेक्ट मैं डाल दूँगी कढ़ाई में। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और मिक्सर के बर्तन में थोड़ा पानी डालकर भी डाल दिया, क्योंकि उसमें कुछ रहे नहीं इसीलिए। तो बस अभी गैस मैंने स्लो टू मीडियम रखा है, क्योंकि फास्ट रखा तो फिर वो उबलता है और ज़्यादा बाहर आता है इसीलिए। और आज मुझे वैसे दोपहर को अगर पानी आया ना तो ये भी करना है, किचन साफ भी करना है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरा किचन जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया है, इसीलिए मुझे अभी किचन भी साफ़ करना है। तो पानी आया, बस पानी की राह देखी जा रही है। और एक तरफ मेरा राइस भी बन चुका है अभी।
तो यहाँ पे मस्त उबल आने स्टार्ट हो चुकी है। और मैंने बेसन निकाल के रखा है 3 से 4 चम्मच, कि जितना इसमें लगेगा उस अकॉर्डिंग डालने के लिए। तो वैसे मुझे आइडिया नहीं है, अपने हिसाब से डालने वाली हूँ। ये देखिए 3 से 4 चम्मच निकाला मैंने। तो ये मैं इसमें ना छलनी से छल के निकाल डाल रही हूँ, क्योंकि अगर ऐसे डालूंगी तो उसकी वो जो है ना गिठुड़ी गिठुड़ी होगी, मतलब क्या बोलते हैं ना उसका ये हो जाएगा, गोले गोले हो जाएंगे, इसीलिए। तो मेरे पास बड़ी छलनी नहीं है तो मैंने चाय वाली छलनी ली, जिससे कि वो अच्छे से ये हो गए। तो अभी यहाँ पे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। वैसे एक बात बताऊँ, मेरे से एक गड़बड़ हो गई, ये मैंने पहले छान के रखना चाहिए था ताकि ये मेरी टाइम पे गड़बड़ नहीं होती, तो वो मुझे दिमाग में आया नहीं। होता है ऐसा कभी कभी, हर एक बात हम मतलब कभी कभी कुछ गलतियाँ भी हो जाती है, हर एक इंसान परफेक्ट नहीं होता है। तो ये आज की मेरी गड़बड़ हो गई थी। तो वैसे भी कुछ नहीं, कुछ फ़र्क नहीं पड़ा, लेकिन हाँ अगर मैं वैसा करती तो ज़्यादा बेटर रहता। ये बाकी कुछ गड़बड़ नहीं हुई, बनी पालक की सब्ज़ी एकदम अच्छे से ना, उसमें वो गोले गोले हुए, ऐसा कुछ नहीं हुआ। पर अगर ऐसा करती तो ज़्यादा बेटर रहता ये, बस बाकी कुछ नहीं। तो यहाँ पे मैंने जो बेसन डाला वो भी अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें मैं डाल दूँगी नमक, क्योंकि नमक डाला नहीं अभी तक। तो नमक डाल के इसको थोड़ा सा पानी डाल दूँगी, क्योंकि बेसन डाला है तो पूरा ये सूख जाएगा ना, इसीलिए तो पानी डाल दूँगी। और ढक्कन रख के स्लो गैस पे आराम से 10 मिनट तक पकने दूँगी। बीच में एक बार हिलाने वाली हूँ, क्योंकि ये आराम से बन जाएगा, इसको बार बार हिलाने की ज़रूरत नहीं है। और जो भी थोड़ी बहुत गोले गोले मुझे लग रहा था ना, वो मैं फोड़ने की कोशिश कर रही थी। तो वैसे जैसे मैंने कहा, ये पालक की सब्ज़ी शायद मैंने पहली बार ही बनाई है, मुझे याद नहीं पहले मैंने कभी बनाई है कि नहीं बनाई है। खाई बहुत है और मुझे पसंद बहुत है। और pari ने भी पालक और राइस खाया, तो इसलिए मैंने सोचा कि अभी ऐसी वाली पालक की सब्ज़ी हर बार बनाती रहूँ, जिससे कि pari को भी पालक खाने को मिले। वैसे मैं दाल पालक खिलाती थी उसको, लेकिन इस तरीके से भी जिससे कि कुछ अलग भी उसको टेस्ट मिले और वही जो भी ग्रीन वेजिटेबल्स है वो उसको मिले, इसीलिए। अब इसमें मैंने पानी डाल दिया आधे से 1 ग्लास के आसपास कुछ, और मीट नमक डाल दिया। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। फिर जब इसमें उबल आना स्टार्ट हो जाएगी ना, तो उस टाइम पे गैस स्लो करके ढककर रख दूँगी 10 मिनट के लिए। तो बहुत सिंपल है। और पालक की सब्ज़ी बनने तक फिर मैंने बाद में रोटी बना लूँगी। और pari को राज संभाल रहे, मैंने बोला कि आप कर लो ताकि मेरा खाने का काम हो जाए। पानी की राह देखने के चक्कर में ये सब हो रहा है, और पानी देखते अभी कब आता है। तो बस इसमें उबल आ गई है। अब इसको मैं ढककर रख देती हूँ और रोटियाँ बनाने के लिए ले लेती हूँ, ताकि मेरा लंच जो है वो पूरी तरह से बन जाएगा।
Choppa choppa. You're my dumpling, dumpling. Hello, honey bunny. Feeling something, something. Hello, honey bunny, honey bunny. Topo, topo. Topo, topo, topo. Topo, topo. Topo, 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 topo. एवढं का topo, topo, topo. पण मम्मा मला मला बुकू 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 लागली. बोल मम्मा मम्मा दे.
Mama,
ए, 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 ए.
Mama, Mama, Mama,
काय मारी ब्युटीफुल
Mama,
मारो सोना
Mama,
मारी सोनी मारी बुंदी.
Mama.
गुड्डू आमची छान ग, गोरी गोरी पान ग, कानामध्ये डोल ग, वेणीमध्ये फूल ग, परकर शिवलाय कणांचा पाट झाला सोन्याचा, हसती मी बोलतो. पोली पोली.
टोपो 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 टोपो। तो अभी राज गए हैं नीचे, क्योंकि हमारा पेन ड्राइव टीवी को लगाने के लिए जो कॉर्ड होती है ना वो हमारे पास थी, लेकिन वो ख़राब हो गई थी। तो सामने एक दुकान खुला है इसका मोबाइल वाले का, तो उसके पास शायद मिल जाए। तो फिर मोबाइल से कुछ डाउनलोड, एक दो पिक्चर है राज के पास, वो एटलीस्ट टीवी पे लगा के देखे, क्योंकि इतना बोर हो रहे कि पूछे मत, इसलिए। काय परी, थांब थांब थांब, तुझी गिटार कुठे दाखव बरं, गिटार कुठे परीची, कशी वाजवते परी गिटार? गिटार डिंग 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 डिंग। परी को गिटार बहुत ज़्यादा पसंद है। गिटार डिंग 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 डिंग। और राज ने अभी छाता निकाला ना, छाता लेकर गए क्योंकि बारिश हो रही है, तो उसने पहली बार मतलब छाता देखा परी ने। वैसे लास्ट ईयर भी देखा था, लेकिन उस टाइम उसको इतना समझ में नहीं आता था। इस बार उसने छाता देखा ना, उसको एकदम अजीब सा कुछ लगा कि ये क्या है नया आइटम। तो उसको हमने बताया अम्ब्रेला अम्ब्रेला, तब उसको ये पता चला कि अम्ब्रेला है। लेकिन उसको उसके साथ खेलने में इतना मज़ा आ रहा था ना। अम्ब्रेला काई ताई अम्ब्रेला, हाँ थांब नंतर त्या आल्यावर, थांब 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 थांब। और बारिश अभी भी हो रही है। मेरी सब्जी बनाकर हो गई है, राइस भी बन गया है, बस अभी रोटियां बेलनी बाकी है। पानी अभी तक आया नहीं है, पानी का इंतज़ार हो रहा है। मैं सोचा राज आ जाए और पानी नहीं आया तो पहले रोटियां बना लूँगी, फिर उसके बाद काम करूँगी। अगर पानी पहले आया तो पहले पानी का काम कर लूँगी, फिर रोटियाँ बनाऊँगी। देखते हैं। ओरडायचं ओरडायचं, हां, मम्माला त्रास द्यायचा, मम्माला त्रास द्यायचा, गुड गर्ल, मस्ती करायची, कुछ भी पूछा ना, नहीं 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 नहीं। <laughs> तो चलिए मैं आपको थोड़ी देर के बाद मिलती हूँ, थोड़ा परी के साथ खेलती हूँ, उसको भी थोड़ा अच्छा लगेगा इसीलिए। गाइस तो अभी बज चुके 11:30 और पानी का अभी तक कोई भी अता पता नहीं है। एक्चुअली हमारे जो पैसेज है ना और सोसाइटी की बाहर की जो लाइट है ना वही नहीं है, इसी वजह से पानी ऊपर चढ़ नहीं रहा है, इसलिए पानी आ नहीं रहा है, तो इस वजह से पानी नहीं है, इसीलिए फिर हमने खाना वाना खा लिया। पहले पेट पूजा फिर भगवान की पूजा, <laughs> ऐसा है हमारा। पहले खाना वाना हो गया है, बस काम सारे बाकी है क्योंकि बर्तन भी नहीं धोए गए, कपड़े भी नहीं धोए गए, नहाया भी नहीं गया अभी तक, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। तो फिर अभी कितना टाइम तक भूखा रहते, पानी अगर शाम तक नहीं आए तो शाम तक वैसे रहना पड़ेगा। और भूख बहुत लगी थी, खाना वाना खा लिया। अभी मस्त मूवी लगाई है और अभी हमारे यहाँ चल रहा है मूवी टाइम। देखते हैं पानी कब आता है, जब पानी आएगा तो फिर बर्तन भी धोए जाएंगे और सब घर के काम भी हो जाएंगे। तो चलिए मैं आपको थोड़ी देर के बाद। पालक की सब्ज़ी थोड़ी देर 10 मिनट तक मैंने लो फ्लेम पे पकाने के लिए रखी थी और एकदम मस्त पक गई थी, मस्त बनी थी। तो पालक की सब्ज़ी, रोटी और राइस ये बनाया था मैंने। तो चलिए मैं आपको थोड़ी देर के बाद मिलती हूँ क्योंकि अंदर आई थी परी की वच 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 चालू हो जाए।
चलो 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 चलो,
अभी आया। शहंशाह हिंदुस्तान श्रीमंत विश्वासराव पेशवा।
पकड़ा पकड़े के। तो अभी बज चुके हैं 2 और पानी अभी तक नहीं आया है। खाना वगैरह तो हो गया था, हमने पानीपत मूवी भी देखी और अभी pari को सुला दिया है। और मैं आपको बता दूं, हमारी सोसाइटी की लाइट नहीं है, इस वजह से पानी नहीं आ रहा है। पानी है मतलब सोसाइटी में, लेकिन वो ऊपर चढ़ने के लिए लाइट ही नहीं है सोसाइटी में, इसलिए लिफ्ट भी बंद है। बाहर जो पैसेज है वहाँ के भी लाइट्स बंद है। कल रात को भी वहाँ पे भी लाइट नहीं थी और पानी भी ऊपर नहीं चढ़ रहा है, इस वजह से पानी नहीं आ रहा है। तो ये तूफान की वजह से ना बहुत ज़्यादा ये हो गया है। और हमारा इंटरनेट कनेक्शन भी फ़ोन किया था, कल से नहीं था, तो हमें लगा कि चलो आज सुबह आ जाएगा। अभी सुबह फ़ोन किया तो उन्होंने कहा कि सारी जगह के वायरिंग वगैरह टूट गई है, कनेक्शन फिर से होने के लिए 3 से 4 दिन जाएंगे। तो मुझे नहीं पता, ये मेरे जो ब्लॉग है कल का भी बाकी है, आज का भी मैंने एडिटिंग करके रखा है कल का भी, जो कि मुझे आज पोस्ट करना था। कब आएंगे मुझे नहीं पता, क्योंकि इंटरनेट नहीं है, मोबाइल का नेट बहुत ज़्यादा स्लो चल रहा है, वाईफाई तो चल ही नहीं रहा, मतलब वाईफाई तो बंद है, मोबाइल का नेट बहुत स्लो है और लाइट बार बार आ जा रही है, तो कुछ बता नहीं सकते। अब पता नहीं कब मैं वीडियो पोस्ट कर पाऊँगी, आप तक कब पहुँचाऊँगी ये मुझे पता नहीं है। आप भी जहाँ भी होंगे सेफ रहिए और बस यही। और आज वैसे क्लाइमेट कल से थोड़ा बेटर है, कल तो बहुत ज़्यादा तूफान था, आज थोड़ा सा मतलब बारिश भी थोड़ी हल्की कम हो गई है, ज़्यादा हवा भी नहीं, पर हाँ अभी तक लाइट नहीं है। बहुत जगह पे लाइट तो बिल्कुल भी नहीं, 24 घंटे से नहीं है, 12 घंटे से नहीं है। हमारे यहाँ पे भी कल सुबह गई थी 1 बजे, सॉरी दोपहर को 1 बजे गई, शाम को 5 बजे आई, 4 घंटे नहीं थे दोपहर में। अभी सोसाइटी की भी अभी तक आई नहीं है, तो बहुत ज़्यादा हालत ख़राब है। बहुत जगह की वायर्स वगैरह कट गई है इस वजह से। तो अभी पानी नहीं आएगा तब तो कुछ काम भी नहीं हो रहा है। और बताऊँ मैं आपको, हमारे घर में तो थोड़ा भी पानी नहीं है अभी, मतलब मैं एक्स्ट्रा का पानी भर के रखती हूँ कभी भी, ऐसा नहीं है कि मैं बस टाकी भर दी तो हो गई, मैं नीचे भी थोड़ा बहुत भर के रखती हूँ, तो अभी वो भी यूज हो गया। अभी एक छोटी टाकी कितना टाइम मतलब चलेगी। और वैसे भी कल और परसों 2-3 दिन से ना पानी कम आ रहा है, तो मेरी आधी आधी टाकी भरी जा रही थी। पानी अगर फुल भी आ जाता ना, फुल टाकी, तो भी मेरे काम एटलीस्ट हो जाते, लेकिन 2 दिन से पानी भी कम आ रहा था। फिर वो होता ना, हम सोचते कि चलो ठीक है आज कम आ गया कल आ जाएगा, ये नहीं पता होता ना कल तो आएगा ही नहीं, तो वैसे हाल हो गई हमारे। तो अभी देखते हैं क्या होता है। अभी राज नीचे गए थे उनको पूछने के लिए वॉचमैन को कि भाई क्या है पानी का सीन वगैरह, तो राज ने मुझे फ़ोन करके वही बताया कि जब पानी ऊपर चढ़ेगा तब पानी आएगा और सोसाइटी की लाइट ही नहीं है, इसलिए कुछ नहीं हो सकता। तो राज 6 माले चढ़ के गए, नीचे गए और अब चढ़ के आएंगे, तो ये हाल है। तो बस अभी देखते हैं क्या होता है। तो चलिए मैं आपको मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद। pari को सुला दिया है, पहले हमने पानीपत मूवी देखी, मस्त मूवी है। और अभी कौन सी
शादी में ज़रूर आना वो लगाई है। वैसे ये पिक्चर हमने देखी है, लेकिन अभी क्या करें, टाइम पास नहीं हो रहा है, रिपीट रिपीट देखना ही पड़ेगा, टाइम पास तो करना ही पड़ेगा कुछ भी। तो बस वही तो। और मूवी कोई डाउनलोड भी नहीं हो रही है, अगर डाउनलोड हो जाती तो आप कोई देख लेते, लेकिन इंटरनेट बहुत ही ज़्यादा स्लो, मतलब मैं आपको बताऊँ हम 1 मिनट का भी कोई वीडियो नहीं देख पा रहे, इतना स्लो इंटरनेट चल रहा है कि पूछे मत। तो बस वही, चलिए मैं आपको मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद। अभी आज का दिन पता नहीं कैसे जाएगा। हे गाइस, तो अभी बज चुके हैं शाम के 5:30। पानी हमारा अभी तक नहीं आया है। एक्चुअली पहले बोल रहे थे कि पैसेज की लाइट गई है, मतलब ख़राब हुई है, तो उसको करने के बाद फिर पता चला कि हमारे विंग की पाइपलाइन <laughs> फट, मतलब वो पाइप फूट गया है, इसीलिए पानी ऊपर चढ़ नहीं रहा है। तो मतलब आज का दिन इतना ज़्यादा ख़राब है ना कि पूछे मत, मतलब सच में ऐसा हैरान हो गए हम। और आज मुझे एक बात पता चली, आजकल के लाइफ में हम हाँ इंसान के बिना रह सकते हैं, लेकिन ये जो सारे हमारी ज़रूरत है ना उसके बिना नहीं रह सकते। जैसे कि आज हमारे पास पानी नहीं है, इंटरनेट कनेक्शन नहीं है, वाईफाई नहीं चल रहा है, तो इस वजह से ऐसा लग रहा है कि मतलब पूरी खाली खाली सा लग रहा है, जबकि हमारे पास इंसान नहीं हो तो नहीं लगता है, लेकिन फिर भी मतलब इन चीज़ों के लिए हमें इतना बुरा फील हो रहा है। तो एकदम ऐसा बोर हो रहा है ना, टीवी चल रहा है ना मोबाइल का इंटरनेट चल रहा है, नेट नहीं, इसलिए लाइट जा रही बार बार, तो इस वजह से इतना ख़राब लग रहा है ना। तो ऐसा लग रहा है कि हमारी ज़िंदगी इन सब चीज़ों के बिना अभी चल ही नहीं सकती, मतलब वो अभी हमारी ज़रूरत नहीं, हम उनके इन सब चीज़ों के अधीन हो गए और सबसे ज़्यादा इंटरनेट के अधीन हो गए हम। इंटरनेट के बिना हमारा चल ही नहीं सकता, ऐसा होता है। पानी का तो ठीक है, पानी ज़रूरत है इसलिए बाकी सब चीज़ें ठीक है, लेकिन इंटरनेट के हम उसके अधीन हो चुके हैं, हम उसके बिना नहीं रह सकते सच में। और आज वो चीज़ ना मैंने फील की, ऐसे बहुत सारे लोगों ने किया होगा जिनके पास मतलब ऐसे कुछ दिन होंगे कि जिस टाइम पे इंटरनेट था ही नहीं, उस टाइम पे उनको पता चला होगा। तो बस pari को तो मैंने फ्रेश करा दिया है और फुल कपड़े पहना दिए क्योंकि ठंडी का मौसम है इसलिए। और मैं सोच रही हूँ इस ब्लॉग का यहीं पे कर दूँ, पानी कब आएगा पता नहीं, ऐसे कितने टाइम तक अभी हम रहेंगे पता नहीं, क्या है आज का दिन वो भी नहीं पता। मैंने शीरा बनाकर खाया, मतलब सूजी का हलवा। ए भाई फटके दिला, ट्राईपॉडला हाथ नहीं लावायचा, ट्राईपॉड मतलब जान होती है। <laughs> फटके देना।
तो सूजी का हलवा बनाकर खा लिया मैंने और राज ने, और अभी आगे का पता नहीं, देखते। बहुत सारे बर्तन धोने में पड़े हैं, इसीलिए सबसे ज़्यादा परेशानी हो रही। काम हो गए होते और फिर पानी थोड़ा सा ही होता है या फिर मतलब एक हाथ बकेट ही होता ना, तो मतलब सच में मुझे बहुत इरिटेशन हो जाता है ऐसे टाइम पे। तो चलिए इस ब्लॉग का एंड मैं यहीं पे करती हूँ। I hope आप लोगों को आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, कमेंट्स कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। मैं ऐसे इमेजिन कर रही हूँ कि पानी आए तो मुझे क्या क्या करना है, कपड़े धोने हैं, बर्तन धोने हैं, किचन साफ़ करना है क्योंकि मेरा किचन बहुत ख़राब है और आज मुझे वो करना है, पोछा मारना है, बालकनीज वॉश करनी है, वॉशरूम, बाथरूम और बेसिन भी धोना है क्योंकि पानी नहीं होता है तो वो और ज़्यादा ख़राब होता है। तो ये सब करना है और उसके बाद मुझे अच्छे से नहाना है क्योंकि मुझे इतना इरिटेशन हो रहा है कि पूछिए मत। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।